Evelina और the history of a young lady's entrance, इस नॉवल को लिखा है Fanny Burney ने। ये उनका फर्स्ट नॉवल है, 1778 में पब्लिश हुआ था। इसके पब्लिशर का नाम है थॉमस लाउंडेंस और ये एक एपिस्टोलरी नॉवल है। अब बात करते हैं हम Evelina की समरी के बारे में। Evelina की जो मेन कैरेक्टर है, जो मतलब इसकी प्रोटागनिस्ट है, वो Evelina ही है। स्क्रीन पर आपको कैरेक्टर्स दिखाई दे रहे हैं Evelina के। जैसे जैसे मैं आपको कहानी बताती जाऊंगी ऐसे ऐसे मैं आपको कैरेक्टर्स के बारे में इंट्रोड्यूस करा दूंगी। तो सबसे पहले इसकी स्टोरी शुरू होती है। Evelina जो होती है उसके पास्ट से ये Evelina की जो मदर होती है जिनका नाम होता है कैरोलाइन, उनकी डेथ हो चुकी है और जो उनके फादर हैं सर जॉन बेलमोंट और उनकी ग्रैंड मदर, ये दोनों क्या करते हैं, Evelina को अपने पास रखने से उसका मतलब अपने पास रखने से उसको मना कर देते हैं कि हम इस बच्चे का पोषण नहीं करेंगे, हम इसे अपने पास नहीं रखेंगे। उसके बाद मिस्टर विलर्स आते हैं और वो Evelina को ले जाते हैं, वही उसका पालन पोषण करते हैं, उसको पालते पोसते हैं और बड़ा करते हैं। एक दिन क्या होता है, lady Howard, lady Howard mister Villers की फैमिली की एक फ्रेंड है, उनकी फैमिली फ्रेंड है। वो कहती है मिस्टर विलर्स से कि हावर्ड को भी अलाउ करे, लेडी हावर्ड को अलाउ करे स्वीट और इनोसेंट Evelina के साथ कुछ टाइम स्पेंड करने का। वो चाहती है कि Evelina उनके साथ उनकी फैमिली के पास आकर के रहे। मिस्टर विलर्स जो है इस बात पर अपनी रजामंदी दे देते हैं। तो उसके बाद क्या होता है, Evelina जाती है हावर्ड ग्रूव नाम की एक जगह पर जहाँ पर लेडी हावर्ड रहती है। अब लेडी हावर्ड की एक डॉटर है जिनका नाम है मिसेस मिरवान और उनकी बेटी का नाम है, यानी कि लेडी हावर्ड की ग्रैंड डॉटर का नाम है miss Maria Mirvan. Miss Maria Mirvan और Evelina की एज लगभग लगभग सेम है, मतलब वो दोनों एक ही। अब स्टोरी में आगे क्या होता है कि जो मिरवान फैमिली है वो लंदन जाना चाहती है कैप, कैप्टन मिरवान को रिसीव करने के लिए, जो सेवन इयर्स बाद अपने काम से वापस आ रहे हैं। ठीक है, मिसेस मिरवान के हस्बैंड है कैप्टन मिरवान, जो लंदन लंदन आ रहे हैं सात साल के बाद। उनकी फैमिली यानी कि मिसेस मिरवान, मिस मारिया, ये लोग कहाँ जाना चाहते हैं, लंदन कैप्टन मिरवान को रिसीव करने के लिए। और ये चाहते हैं कि Evelina भी इनके साथ चले। तो Evelina अपने फादर से पूछे बिना नहीं जा सकती। तो जब मिस्टर विलर्स उसको फिर से रजामंदी दे, दे देते हैं कि हाँ ठीक है, तुम उनके साथ जा सकती हो लंदन, तब मिरवान फैमिली और Evelina ये लोग कहाँ पर जाते हैं, ये लोग जाते हैं लंदन में। अब हमारी जो स्टोरी है वो अब आती है लंदन में।
Evelina अपने एडवेंचर्स के बारे में जो जो वो लंदन में करती है उन सब के बारे में वो अपने पास लिख लेती है। और वो लंदन में कहाँ कहाँ घूमी, जैसे वो थिएटर में गई, सैर करने गई, उसने शॉपिंग की, फर्स्ट टाइम उसने असेंबली अटेंड की, वो इस तरह की चीज़ें जो भी उसको खुशियाँ देती थी उन सबको अपने पास राइट डाउन कर लेती है। अब असेंबली में ही Evelina को मिस्टर लॉवल मिलते हैं। मिस्टर लॉवल कौन है? ये लॉर्ड ऑलविल के सोशल सर्कल से बिलोंग करते हैं। मिस्टर लॉवल होते हैं, Evelina को देख करके वो Evelina की तरफ अट्रैक्ट होते हैं और उसको कहते हैं कि क्या तुम मेरे साथ डांस करोगी, लेकिन Evelina मना कर देती है, जिससे वो अपनी इंसल्ट फील करता है। जो मिस्टर लॉवल है इनको डिसलाइक किया जाता है काफ़ी लोगों के द्वारा, जैसे कि Evelina इनको डिसलाइक करती है, लॉर्ड ऑडविल इनको डिसलाइक करता है, कैप्टन मिरवान तक इनको डिसलाइक करते हैं। और Evelina को मिस्टर लॉवल के साथ एक इरिटेशन सी फील होती है, तो वो उनके साथ डांस करने से मना कर देती है। Evelina की मुलाकात होती है लॉर्ड ऑलविल। लॉर्ड ऑरविल जो हैं ये बहुत ही वेल मैनर्ड, पोलाइट हैं, सेंसिबल हैं, रिस्पेक्टफुल ये एक पर्सन है और ये Evelina की ब्यूटी और उसकी स्वीटनेस की बहुत तारीफ करते हैं। इन दोनों की मुलाकात लंदन में रहते हुए कई बार होती है। उसके बाद स्टोरी में एक नए कैरेक्टर की एंट्री होती है जिनका नाम है sir Clement. Sir Clement will hope. Sir Clement के बारे में मैं आपको इंट्रोडक्शन दे देती हूँ। ये एक इंग्लिश बैरानोट है। ये कुछ खास अच्छे इंसान नहीं है। ये जो अपीयरेंस तो बहुत अच्छा लगता है, लुक वाइज तो ये बहुत अच्छे दिखाई देते हैं, लेकिन ये इतने ज़्यादा रिस्पेक्टफुल इंसान नहीं है। ये कि, किसी से इतने ज़्यादा रिस्पेक्टफुली बात नहीं करते। Evelina के साथ भी इनका बिहेव कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं रहता है। अब जब Evelina लंदन में होती है तब लंदन में उसको मिलती है अपनी ग्रैंड मदर जिनका नाम है मैडम डुअल। Evelina की जो ग्रैंड मदर है वो एक फ्रेंच वुमन है। अब जो उनकी ग्रैंड मदर है मैडम डुअल, वो हल्का सा इंटरफेरेंस करना शुरू कर देती है Evelina की लाइफ में। वो अब उस पर नोटिस करना शुरू कर देती है और वो छोटे छोटे क्वारल्स भी करती है कैप्टन मिरवान से कि Evelina की लंदन की जो लाइफ है उसमें क्या क्या चल रहा है, क्या क्या नहीं चल रहा है, वो इन सब बातों को जानना चाहती है। अब जो इन सब लोगों का ग्रुप है, मिरवान की फैमिली है, उनकी Evelina की ग्रैंड मदर है, ये सब क्या होता है, ये सब लंदन से वापस आ जाते हैं हार्वर्ड ग्रुप में। उससे पहले क्या होता है, इनके आने से पहले जो उसकी ग्रैंड मदर है वो मिस्टर विलर्स को फोर्स करती है कि हम लोगों को थोड़े टाइम के लिए वापस वहीं पर जाने की परमिशन दे। कहाँ पर? हार्वर्ड ग्रुप में। तो मिस्टर विलर्स की परमिशन से वो सब लोग हार्वर्ड ग्रुप में वापस चले जाते हैं फॉर अ शॉर्ट टाइम।
मैडम डुवल जो है वो Evelina को, मिस्टर विलर्स को ये कहती है कि वो सर जॉन बेलमोंट पर लॉसूट करे Evelina की इनहेरिटेंस को बचाने के लिए, लेकिन ऐसा करने से मिस्टर विलर्स साफ तौर पे मना कर देते हैं। उसके बाद Evelina जो है वो ट्रैवल करती है अपनी ग्रैंड मदर के साथ लंदन में, जहाँ पर वो लोग मैडम डुवल के रिश्तेदार ब्रैंगटन फैमिली के यहाँ पर रुकते हैं। अब जो ब्रैंगटन फैमिली है, यहाँ पे एक यंग मैन है जिनकी दो सिस्टर्स हैं जो बहुत ही ज़्यादा अनकाइंड है, बुरिस हैं, सुपरफिशियल है। Evelina को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता इस तरह की फैमिली के साथ रहना, वो बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस करती है इस तरह की कंपनी में रहना, इन लोगों के साथ बाहर जाना वो बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है। उसके बाद क्या होता है, Evelina को मिलते हैं मकार्टनी, जिनको Evelina सुसाइड करने से बचाती है। जब Evelina इनसे मिलती है, ये एक सुसाइड कमिट करने वाले होते हैं, लेकिन Evelina इनको आकर के बचा लेती है। तो जब Evelina उनसे पूछती है कि उनकी सुसाइड करने का रीज़न क्या है, तो मार्कटनी उनको बताते हैं कि वो एक लड़की से प्यार करते थे और वो लड़की को जब वो पसंद करते थे, उससे प्यार करते थे, लेकिन बाद में कुछ ऐसे मोमेंट्स हुए जिसके बाद उनको पता चला कि जिस लड़की से वो प्यार करता है एक्चुअल में वो उसकी सिस्टर। तो इस वजह से जो है मार्कटनी अपनी लाइफ को ख़त्म कर देना चाहते थे। तब Evelina ये डिसाइड करती है और मार्कटनी को इन्फॉर्म करती है कि अगर उनको किसी भी तरह की हेल्प की ज़रूरत है तो वो बेझिझक Evelina को कह सकते। अब लंदन में रहते हुए सर क्लीमेंट फिर से Evelina को मिलते हैं, जिनको Evelina बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं, और इसी के साथ साथ लॉर्ड ऑरविल भी Evelina को मिलते हैं। अब लॉर्ड ऑरविल से मिलते हुए Evelina जो है वो थोड़ी सी शर्मिंदगी महसूस करती है और वो अपने गुड ओपिनियन जानने के बारे में बेचैन रहती है लॉर्ड ऑरविल से। अब Evelina शर्मिंदगी क्यों महसूस करती है? क्योंकि Evelina रही ऐसी फैमिली के साथ रही है जो उसको एम्बेरस फील कराती है, उसको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है लॉर्ड ऑरविल को फेस करने। और इसमें एक चीज़ और होती है, Evelina को एक बार लंदन में ही गार्डन में कुछ प्रोस्टिट्यूट्स के द्वारा घेर लिया जाता है जिनसे वो बच बच ही रही होती है Evelina, और उसी टाइम पे लॉर्ड ऑरविल वहाँ पे आ जाते हैं, Evelina को देख लेते हैं। तो Evelina को तब भी थोड़ी सी शर्मिंदगी महसूस होती है कि लॉर्ड ऑरविल उनके बारे में क्या सोचेंगे आखिरकार, कि वो इस तरह की कंपनी में रहते। लंदन में एक महीना रहने के बाद Evelina जो है मिस्टर विलर्स के साथ रहने के लिए वापस आ जाती है हॉवर्ड ग्रुप में। पर Evelina क्या करती है, वो वो थोड़ी सी सैड होती है, उसको अपसेटनेस होती है। क्यों होती है अपसेटनेस? वो लॉर्ड ऑरविल से माफ़ी मांगने के लिए एक लेटर लिखती है। माफ़ी किस लिए मांगना चाहती है? वो जो उसको शर्मिंदगी महसूस हुई थी, ब्रैंगटन फैमिली जो उसको हमेशा से ही अनकंफर्टेबल फील कराती थी, तो उन सबसे, उन सब चीज़ों से रिलेटेड माफ़ी मांगने के लिए लॉर्ड ऑरविल को वो एक माफ़ी पत्र लिखती है, माफ़ी मांगती है वो उनसे पत्र में।
जिसका जवाब बहुत ही इनअप्रोप्रिएट आता है और जिसमें बहुत ही ज़्यादा अजीब से वर्ड्स लिखे हुए होते हैं, जिनको पढ़ कर के Evelina पूरी तरह से मतलब उसका दिमाग ख़राब हो जाता है कि लॉर्ड ऑरविल ऐसा भी बोल सकते हैं। तो लॉर्ड ऑरविल के बारे में जो भी अच्छी ओपिनियन Evelina रखती थी वो सब उसके दिमाग में से बर्बाद हो जाती है और वो सोचती है कि लॉर्ड ऑरविल इतने भी रेस्पेक्टफुल मैन नहीं है जितना कि वो समझा करती थी। इन सब बातों को सोचते सोचते Evelina जो है अपनी इंसल्ट को फील करती है और वो बीमार पड़ जाती है। उसके बाद क्या होता है, अब उसके इलाज के लिए उसको मिसेस सेल्वन के साथ ब्रिस्टल भेज दिया जाता है। मिसेस सेल्वन कौन है? ये मिस्टर विलर्स की फ्रेंड है और एक विधवा महिला है। अब जो हमारी स्टोरी है वो अब आ जाती है ब्रिस्टल में। अब क्या होता है, Evelina धीरे धीरे ठीक हो जाती है और वो वापस से कैसी अपनी वही फैशनेबल सोसाइटी में वापस आ जाती है। ब्रिस्टल में Evelina और मिसेस सेल्वियन जो है मिसेस ब्यूमोंट के साथ उनके घर पर अपना टाइम स्पेंड करती है। मिसेस ब्यूमोंट के बारे में देख लीजिए कौन है, ये रिलेटिव है लॉर्ड ऑरविल की और लॉर्ड ऑरविल की सिस्टर लेडी लुइसा की। ठीक है, कौन? मिसेस ब्यूमोंट, जिनके साथ ब्रिस्टल में Evelina मिसेस सेल्विन के साथ टाइम स्पेंड करती हैं थोड़ा। और वहीं पे थोड़े टाइम बाद क्या होता है, जो लेडी लुइसा होती है लॉर्ड ऑरविल, ऑरविल की जो सिस्टर है, उनकी शाद सॉरी उनकी सगाई हो जाती है लॉर्ड मैटन के साथ। लेकिन लॉर्ड मैटन की कंपनी जो है वो Evelina को थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील कराती है। अब देखिए, जो मिसेस ब्यूमोंट है वो लॉर्ड ऑरविल के रिश्तेदार है, तो लॉर्ड ऑरविल भी कहाँ पर होते हैं, मिसेस ब्यूमोंट के घर पर होते हैं। तो लॉर्ड ऑरविल जो है वो लगातार इस बात को प्रूव करते हैं कि नहीं, वो एक काइंड हार्टेड मैन है और उन्होंने लेटर में वो सब जो है Evelina के लिए नहीं लिखा था जो Evelina ने पढ़ा था। Evelina तो उस लेटर को पढ़ करके बिल्कुल गुस्से में आ गई थी और उसके मन से सारी रेस्पेक्ट खत्म हो गई थी लॉर्ड ऑरविल के लिए। लेकिन लॉर्ड ऑरविल अपने आप को यहाँ पे इनोसेंट प्रूव करने की लगातार कोशिशें करते हैं। अपने आप को इनोसेंट प्रूव करते करते लॉर्ड ऑरविल जो है अपना प्यार का भी इजहार कर देते हैं Evelina के सामने, और यहाँ पे वो जो लेटर होता है उसका पर्दाफाश हो जाता है। उस लेटर की एक्चुअल, एक्चुअल में असलियत ये होती है कि लॉर्ड ऑरविल तो एक अच्छा लेटर जिसमें कोई भी गलत वर्ड नहीं होता वो लिख करके Evelina को भेजता है, लेकिन वो लेटर Evelina तक पहुंचने से पहले सर क्लीमेंट के पास पहुंच जाता है। और क्लीमेंट क्या करते हैं, जो लॉर्ड ऑरविल ने एक्चुअल लेटर लिखा था उसको चेंज कर देते हैं, उसमें इनअप्रोप्रिएट वर्ड्स को डाल देते हैं और वो भेज देते हैं वो किसके पास, Evelina के पास, जिससे Evelina पढ़ करके लॉर्ड ऑरविल से नाराज हो जाती है। ठीक है, तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें सॉर्ट आउट होती है कि लॉर्ड ऑरविल ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा था, इन दोनों के बीच कोई भी अब मिसअंडरस्टैंडिंग नहीं रहती, सब कुछ नॉर्मल हो जाता है।
अब हमारी जो स्टोरी है वो टर्न कर लेती है सर जॉन बेलमोंट और मिस्टर मार्कटनी की तरफ। मिस्टर मार्कटनी जो है वो सर जॉन बेलमोंट के पास जाते हैं ये कन्फेस करने के लिए कि वो उसके फादर हैं। कौन? सर जॉन बेलमोंट मार्कटनी के फादर हैं। ये सुनकर Evelina को रियलाइज होता है फिर तो मैं और मार्कटनी सिबलिंग्स हैं, क्योंकि जॉन बेलमोंट की बेटी तो Evelina है। सर जॉन बेलमोंट ने उसकी मदर की डेथ के बाद, यानी अपनी वाइफ कैरोलिना की डेथ के बाद Evelina का पालन पोषण करने से, उसको पालने से मना कर दिया था। अब Evelina सोचती है मैं और मार्कटनी तो भाई बहन निकले। अब मिस्टर सेल्विन होती हैं जो सर जॉन के यहाँ पे आती हैं अपना जो इनहेरिटेंस होता है, जो Evelina का इनहेरिटेंस का इशू होता है उसके बारे में बातचीत करने के लिए। लेकिन जो एवली, एवली, Evelina को जब सर जॉन बेलमोंट देखते हैं, सर जॉन बेलमोंट ने अभी तक बड़ी हो चुकी Evelina को नहीं देखा था। तो जब मिसेस सिल्वन के साथ Evelina वहां पर आती है तभी ये सारी बातें होती है। Evelina रियलाइज करती है कि वो तो उसका फिर ब्रदर है मार्कटनी। तो जब मिस मिसेस सिल्वन के साथ Evelina सर जॉन के घर आती है तब जॉन Evelina को देखते ही एकदम हैरान रह जाता है, क्योंकि Evelina बिल्कुल अपनी मदर के जैसे दिखाई। इनफैक्ट एक सेकंड के लिए जॉन को ये लगता है कि मेरे सामने तो कैरोलाइन ही खड़ी है, Evelina नहीं खड़ी है। अब देखिए, अब यहाँ से स्टोरी पहुंच जाती है फ्लैशबैक में। आप थोड़ा सा पीछे चले जाइए जब कैरोलाइन जिंदा थी और उसने Evelina को जन्म दिया था। एक्चुअल में हुआ क्या था, जब कैरोलिना ने Evelina को जन्म दिया था तब वहां पर एक नर्स थी, उस नर्स ने भी एक बेटी को जन्म दिया था, ठीक। तो सर जॉन बेलमोंट ने कुछ इस तरह का वहां पे कंफ्यूजन क्रिएट हुआ था, उन्होंने Evelina को तो अपनी डॉटर मानने से मना कर दिया था और जो नर्स थी जिसका नाम था ग्रीन पॉली, उसकी बेटी को अपनी बेटी मान लिया था। ऐसा क्यों था? ग्रीन पॉली ने अपनी बेटी को कैरोलिना की बेटी से एक्सचेंज कर दिया था, ठीक है। वो चाहती थी कि मेरी बेटी किसी अमीर घर में चली जाए, उसका वहीं पे पालन पोषण हो, क्योंकि वो नर्स नर्स पुअर थी। अब कैरोलिना के पास किसकी बेटी थी? नर्स की बेटी थी, और नर्स के पास किसकी? कैरोलिना की बेटी थी। तो अब जो सर जॉन बेलमोंट होते हैं वो तो कैरोलिना के पास जो बेटी होती है उसको लेकर के आ जाते हैं, लेकिन एक्चुअल में वो बेटी किसकी है? वो बेटी है उस नर्स की। लेकिन जब उन्हें बाद में समझाया जाता है, ये वहीं पे बात पता चलती है कि इस तरीके से तुम्हारी बेटी है, तब वो जो है Evelina को एक्सेप्ट नहीं करते कि नहीं Evelina नहीं है, ये जो बच्ची मेरे पास है जो कैरोलिना के पास से उनको मिली है, नहीं ये मेरी बेटी है। तो वो उसी को पालते पोसते हैं। वो एक्चुअल में किसकी है? वो नर्स की बेटी है। अब कैरोलिन की तो डेथ हो जाती है।
अब Evelina रह जाती है अकेली। Evelina, छोटी सी Evelina है, उसको कौन ले? तब मिस्टर विलर्स जो हैं Evelina को ले लेते हैं, वो हॉस्पिटल में ही होते हैं उस टाइम और उसका पालन पोषण करते हैं। और सर जॉन बेलमोंट जो है उस नर्स की बेटी को अपनी बेटी समझकर ले आते हैं, वो उसको पाल रहे हैं इतने साल। तो अब उनको इस बात पे यकीन हो जाता है जब वो Evelina को देखते हैं, Evelina की शक्ल बिल्कुल अपनी माँ कैरोलाइन जैसी है। अब उनको यकीन हो जाता है कि वो इतने सालों पहले की बात वाकई सच थी, Evelina, Evelina ही उनकी बेटी थी, ना कि वो बेटी जिसको वो अब तक पाल रहे थे। अब यहाँ पे एक इमोशनल सा सीन आता है Evelina और सर जॉन के बीच में, इन दोनों के बीच इमोशनल होता है थोड़ा सा, ये एक दूसरे को एक्सेप्ट करते हैं। सर जॉन जो है Evelina को एज अ डॉटर जो है वो एक्सेप्ट कर लेता है। और जो वो लड़की होती है जो अभी तक उनके साथ रह रही होती है, सर जॉन के साथ पॉलीग्रीन की बेटी रह रही होती है, उसकी शादी हो जाती है मिस्टर मार्कटनी से, और वही वो लड़की थी जिससे मिस्टर मार्कटनी प्यार करते थे। अब उन्हें पता चला, अब क्योंकि वो जो लड़की है वो उसके सर जॉन उसके फादर नहीं है, तो अब यहाँ पे ये चीज़ भी क्लियर हो जाती है मार्कटनी को कि ये लड़की मेरी बहन नहीं है। Evelina को जो उसकी इनहेरिटेंस है वो अपनी इनहेरिटेंस में आ जाती है क्योंकि सर जॉन उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, और Evelina की शादी हो जाती है लॉर्ड ऑरविल, और इसी के साथ इस नॉवल की एक हैप्पी एंडिंग फिनिश हो जाती है।